तो इस वक्त आप देख रहे हैं तेज़ खबर 24 और जारी है खबरों का सिलसिला मदप्रदेश में नसे वरुद रिचल रहे कारवाईयों के दौर में सनिवार को एक बार फिर रिवा पुलिस के बाद सतना पुलिस ने बड़ी कारवाई की है बताया जा रहा है कि सतना की सिंगपूर थाना पुलिस ने गांजे की एक खेत में दविस देते हुए एक क्विंटल 56 किलो गांजा बरामत किया है जिसकी कीमत तकरीवन 15 लाख रुपए बताई जा रही है कारवाई को लेकर सिंगपूर थाना प्रभारी उपनी रिच्छक राश्षी रोहित ने जानकारी देते हुए बताया कि पुलिस रिच्छक के लिडर देश में मुख्विर से प्रावतु सूचना के बाद ग्राम कच्छनों निवासी बेटू उर्फ राजा भाया गोर की घर में दविस दी गई जहां पाया गया कि आरोपी ने घर के बाहर बावी की इंदर गांजे के पेंड लगा कर रखा है पुलिस ने मौके से एक कुल्टल 56 किलो गांजे के हरे पेंड जप्त की हैं और आरोपी बेटू को भी गरफतार कर लिया गया है मामले में आरोपी के ब्रोप्ध एंड़ी प्येशेक्ट के तहट अपराद दर्ज कर कारवाई की जा रही है तो इस वक्ति की एक खबर सत्मा जिले से आ रही जहां सिंगपूर थाना पुलिस ने गांजे के खेट से बड़ी मात्रा में पेर बना मत किया है पुलिस द्वारा जबत किये गए गांजे की क्रीमत तकरीबां 15 लाख रुपए आती गई है गांजे की एक खेटी करता है लगाया हुआ है जो बेचने वाला है काटने वाला है पिस मिचना पर में पर बरश्टा वरिकारियों कारेओं की रेट कारवाईट थी दविस्तिया जहांपे 67 पेड हरे खरेगा कुछ पेड़ बहुत पुराड़े थे, बड़े चोटी मिला कि 67 पेड़ प्राप्ट वे, जिनको नहीं से रखाड़े, राइदा अधिली को सब्सक्ति करके, आगे करवाई के, जब उसका तौल किया, तो करीब एक कुंडल, 56 kg करीब का माल प्रामत को, जिसकी गीमत करीब जो कुंडल को